नमस्कार प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel anvira education पर। मैं mahendra banjara आज फिर से आप लोगों के बीच reasoning की एक शानदार क्लास लेके आया हूं। और आज की इस क्लास में दिशा परीक्षण का जो अपना टॉपिक reasoning से रिलेटेड चल रहा है उसी को अपन आगे बढ़ाएंगे। उसका आज पार्ट टू हम शुरू कर रहे हैं और आज का ये वीडियो आपके लिए बेहद शानदार साबित होने वाला है, क्योंकि दिशा परीक्षण में दिशा से रिलेटेड प्रश्नों को आप मात्र मिनटों में, मिनटों से भी कम की बात कर लूँ, सेकंडों में आप हल कर लोगे। आपको पूरा वीडियो देखना है और कंटिन्यू बने रहना है। चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको वो हर चीज़ आप यहाँ से इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्राप्त कर सको जो आपके कंपटीशन एग्जाम में आवश्यक हैं। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको जो भी क्वेश्चन करवाने वाला हूं बहुत ही शानदार क्वेश्चन होंगे वो सारे, तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखें। एक क्वेश्चन आपके बोर्ड पे लिख रखा है, प्रेमलता अपने घर से आठ किलोमीटर पूर्व दिशा फिर बाईं ओर मुड़कर छह किलोमीटर जाती है। देखो, इन प्रश्नों को करने मैं तो इन प्रश्नों को बहुत ही सेकंड में हल करूंगा, कम टाइम में हल करूंगा, लेकिन आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से परफेक्ट करने के लिए अगर आप हमारे YouTube channel पे नए हैं तो इससे पहले वाला पार्ट वन ज़रूर देखें, क्योंकि वो आपके दिशा से संबंधित वो सारे डाउट्स क्लियर कर देगा जो आज तक आपके दिमाग में रहे हैं। तो यहाँ पे देखें, ये आपके उत्तर दिशा है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है, ये पश्चिम है। अब इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, प्रेमलता अपने घर से आठ किलोमीटर पूर्व दिशा में चलती है। माना प्रेमलता का यहाँ पे घर है, यहाँ से वो कौन सी पूर्व दिशा में ये चलना प्रारंभ हुई और कितने किलोमीटर चली है, अच्छे से समझिएगा इस चीज को, आठ किलोमीटर। फिर वो बाईं ओर मुड़ जाती है। मैंने आपको कहा था आपको ये वाला हाथ यूज करना है, यहाँ पे ये हाथ रखूंगा, ये हाथ अभी पूर्व दिशा में, जो नाखूनों वाला भाग है वो है बायां और हथेली वाला भाग दायां कहलाता है, क्योंकि ये उत्तर दिशा में अगर जाए तो ये बायां है, ये दायां है। अगर पूर्व दिशा में चलेंगे तो ये बायां, ये दायां। दक्षिण में चलेंगे तो ये बायां है, ये दायां है। पश्चिम में चलेंगे तो ये है बायां और ये है दायां। यानी पूर्व दिशा में चलते चलते बाईं ओर मुड़े तो ऊपर और दाईं ओर मुड़े तो नीचे। आपको इस प्रश्न में बोला है फिर वो बाईं ओर मुड़कर छह किलोमीटर जाती है। बाईं ओर का मतलब ऊपर मुड़ जाती है और कितने किलोमीटर चलती है, छह किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं, बाईं ओर मुड़कर छह किलोमीटर चलने के बाद में अंत में वो कहाँ मुड़ती है? बाईं ओर। अभी वो कौन सी दिशा में चल रही है? उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा का बायां, ये जो नाखूनों वाला भाग है ये बायां हो गया। बाईं ओर मुड़ के कितने किलोमीटर चली? आठ किलोमीटर। कितने? आठ किलोमीटर। क्लियर है ना? आगे देखिए, बताओ वो प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है। अब आपको इंपॉर्टेंट चीज क्या बतानी है कि उसका प्रारंभिक स्थान, सबसे पहले तो प्रारंभिक स्थान ये है इसका और अंतिम स्थान ये है। तो ये प्रारंभिक स्थान से कितना दूर है, यानी ये वाली दूरी कितनी है? छह किलोमीटर। क्या आपके दिमाग में ये वाली चीज आ रही है या नहीं आ रही है? ये चीज दिमाग में अगर आ रही है कि सर क्लियर हो रही है, तब तो आपका ये पूरा वीडियो देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे आने वाले प्रश्न इससे भी इजी तरीके से हल करने वाले हैं। ये छह किलोमीटर दूर है प्रारंभिक स्थान से, और प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर एवं किस दिशा में, प्रारंभिक स्थान से ध्यान दीजिएगा, प्रारंभिक स्थान से ये कितनी दूर है? छह किलोमीटर। कितनी दूर है? छह किलोमीटर। और कौन सी दिशा में है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्रारंभिक स्थान से ये देखो, अब मैं दिशा यहां पर कौन सी प्रारंभिक स्थान से देखनी है, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है। ये अभी यहां पर है और ये कौन सी दिशा में है? तो आप कहोगे सर ये उत्तर दिशा में, यही बोलोगे ना। प्रारंभिक स्थान से ये कौन सी दिशा में है? तो ये प्रारंभिक स्थान से ऊपर की ओर है, यानी उत्तर दिशा में है। और कितने किलोमीटर दूर है? छह। छह किलोमीटर कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में। ये अपना क्या हो गया आंसर। बड़ा सरल तरीका है, आपको समझाने में इसको थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन जब आप ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ जाओगे, पार्ट वन अच्छे से देखोगे, तो पार्ट टू आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा, सबसे इजी हो जाएगा। ये मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं और आप नो डाउट ये चेक भी कर सकते हैं। पार्ट वन में ये सारी चीज़ें अच्छे से समझाई है। आपको बोला क्या है, प्रारंभ में प्रेमलता घर से आठ किलोमीटर चलती है, फिर बाईं ओर मुड़ के छः किलोमीटर चलती है, फिर वापस बाईं ओर मुड़ के आठ किलोमीटर चलती है। ये प्रारंभ का स्थान, ये अंतिम स्थान। प्रारंभिक स्थान से कौन सी दिशा में है? तो प्रारंभिक स्थान से दिशाएं कैलकुलेट की, ऊपर उत्तर है, नीचे दक्षिण है, इधर पूर्व है, इधर पश्चिम है। तो प्रारंभिक स्थान से उत्तर दिशा में है वर्तमान में प्रेमलता। और कितने किलोमीटर दूर है? ये छः है, तो ये भी छः ही हुआ ना। तो इसका डाउट अब नहीं रहना चाहिए आपके दिमाग में। और भी कर रहे हैं अपन खूब सारे प्रश्न, लेकिन इसमें विशेष ध्यान देना है कि जब प्रारंभिक स्थान से पूछे तो ये कंडीशन, अंतिम स्थान से पूछे तो क्या स्थिति बनती है। तो और एक प्रश्न लेते हैं अच्छा सा। तो देखें आपके सामने एक और प्रश्न लिखा हुआ है, इस प्रश्न को और अपन हल करते हैं। तो यहां पर यहां बोला जा रहा है राम दक्षिण दिशा में चार किलोमीटर जाता है। शुरुआत कर दीजिए, प्रश्न पढ़ते ही डायग्राम बनना शुरू हो जाना चाहिए। राम दक्षिण दिशा में कितना जाता है? चार किलोमीटर। ये चार किलोमीटर कौन सी दिशा है? दक्षिण दिशा। उसके बाद बोला गया है वो बाईं ओर मुड़ जाता है। ये दिशाएं, दक्षिण का बायां उधर है, बाईं ओर कितना किलोमीटर मुड़ जाता है? पांच किलोमीटर। बाईं ओर मुड़ के ये पांच किलोमीटर चला। क्लियर है ना? पांच किलोमीटर। ये प्रारंभिक स्थान है, इसे ध्यान रखना आप लोग। पांच किलोमीटर चला, कौन सी दिशा में? दक, कौन सी दिशा में? बाईं ओर मुड़कर, सॉरी दक्षिण में चलना शुरू हुआ, चार किलोमीटर चला, फिर वो बाईं ओर मुड़ा और पांच किलोमीटर जाता है, फिर बाईं ओर और मुड़ता है। अब यहां से बाईं ओर ऊपर की ओर घूमेगा, बाईं ओर मुड़ के कितना? चार किलोमीटर चलता है। ये देखें, ये कितना? चार किलोमीटर। किधर मुड़ा? बाईं ओर। यहां पे आ गया। अब बताओ, अब वहां से उसका प्रारंभिक स्थान कितनी दूरी पर है? सबसे बड़ी चीज यहां तक बात सुनते हैं पहले। वहां से अब उसका एंडिंग पॉइंट क्या है? ये अंतिम बिंदु है। अंतिम बिंदु से उसका प्रारंभिक बिंदु कितना दूर है? तो आप कहोगे ये वाली दूरी प्रारंभिक स्थान से ये पांच है, तो ये भी कितनी हुई? पांच किलोमीटर। यानी ये पांच किलोमीटर क्या है? दूर है। अंतिम स्थान और प्रारंभिक स्थान के मध्य की दूरी पांच किलोमीटर, लेकिन प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर और किस दिशा में? दिशा कहां से? प्रारंभिक स्थान से। प्रारंभिक स्थान से वो कौन सी दिशा में है? प्रारंभिक स्थान से अगर दिशाएं देखूं तो ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है। तो ये इस तरफ है ना, तो इस तरफ है, तो ये दिशा कौन सी है? पूर्व। यानी पांच किलोमीटर पूर्व दिशा में है। पांच किलोमीटर कौन सी दिशा है? पूर्व दिशा में। क्लियर हो गया ना? वापस रिपीट कर रहा हूं, अच्छे से देखिएगा। राम यहां से चलना प्रारंभ होता है, दक्षिण में चार किलोमीटर चलता है, फिर वो बाईं ओर मुड़ता है। इस हाथ को ऐसे रखें, ये नाखूनों वाला भाग बायां और हथेली वाला भाग दायां। ये इधर पाँच किलोमीटर चला इस दिशा में, तो हाथ ऐसे रखूंगा, फिर बाईं ओर चार किलोमीटर चला, लास्ट में यहाँ पहुंच गया। यहाँ पर पहुंचा तो अंतिम बिंदु और प्रारंभिक बिंदु के मध्य की दूरी कितनी है? पांच किलोमीटर। कितनी है? पांच किलोमीटर। अब अंतिम स्थान प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है? प्रारंभिक स्थान की ये चार दिशाएं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। तो कौन सी दिशा में है वो? उत्तर दिशा में, सॉरी पूर्व दिशा में है। और कितना किलोमीटर दूर है प्रारंभिक स्थान से? पांच किलोमीटर। तो अपना ऑप्शन नंबर ए सही है। आराम से ये चीज आपको समझ में आई होगी। अब एक और प्रश्न की ओर चलते हैं। तो देखें क्वेश्चन, राजू 25 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है और बाहें मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है और ओ बिंदु पर पहुंच जाता है। फिर वो दाएं मुड़कर 5 किलोमीटर और चलता है, उसके बाद पूर्व दिशा में मुड़कर फिर पांच किलोमीटर चलता है। देखो एग्जाम में जब इस टाइप का प्रश्न आता है ना, तो अपन बड़ा प्रश्न देख के हमेशा उससे बचने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब तक आपके दिमाग में ये रहेगा कि बच के निकलें और आगे वाले प्रश्न की ओर चलें, तब तक आप अपने सिलेक्शन को भूल जाइए। क्यों? क्योंकि सिलेक्शन अगर लेना है तो उसके लिए निरंतर अभ्यास, प्रयास और हर उस चीज़ से टकराना पड़ेगा। मैं बार बार कहता हूं, जो आपको आपकी सफलता की ओर आपको ले जा सकती है, चाहे कोई भी चीज़ हो, हर उस चीज़ से आपको आपका सामना जिस चीज़ से भी होगा उस चीज़ से आपको डट के उसका मुकाबला करना ही पड़ेगा। अगर आपको आपका कंपटीशन एग्ज़ाम क्लियर करना है, आप जिस एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रहे हो, ये सबसे बड़ी बात है आप लोगों के लिए, और इसे अपनी लाइफ में फॉलो कर लीजिए। फॉलो करोगे तो नो डाउट आप सफलता हासिल कर लोगे। अब इस प्रश्न को बड़ा देख के छोड़ना नहीं है। ये वैसे एसएससी 2015 के एग्ज़ाम में आया हुआ, एसएससी के एग्ज़ाम में आया हुआ प्रश्न है, तो अच्छे से अपन इसको पढ़ के हल करते हैं। सबसे पहले राजू 25 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है, तो आपको बोला है ये राजू नाम का व्यक्ति और यहां से चलना प्रारंभ हुआ, 25 किलोमीटर कौन सी दिशा में चला है? उत्तर दिशा में। ये कितना? 25 किलोमीटर। क्लियर है ना? उत्तर दिशा ऊपर की ओर है, ठीक है। वह बाएं मुड़कर, अब देखो मेरा हाथ उत्तर दिशा में इस प्रकार है और बायां इधर है, उधर दायां है, इस चीज को ध्यान रखें। बाएं मुड़कर कितना? 5 किलोमीटर चलता है। ये बाएं मुड़कर कितना चला? 5 किलोमीटर। अब उसका मुंह कौन सी दिशा में है? तो अब उसका मुंह है आपके पश्चिम दिशा में। क्लियर है ना? आगे क्या बोला है? ओ बिंदु पर पहुंच जाता है। जब वो बाएं मुड़ के 5 किलोमीटर चला तो यहां पर कौन सा बिंदु है? ओ। उससे आपको प्रश्न में डरने की जरूरत नहीं है कि ये चीज क्या है एक्स्ट्रा। फिर वो दाएं मुड़कर, अब बोला जा रहा है फिर वो दाएं मुड़कर कितना? 5 किलोमीटर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अब दायां कौन सा होगा? ये हाथ ऐसे रहेगा तो दायां ऊपर की ओर होगा और बायां नीचे होगा, नहीं तो ये रहा पश्चिम दिशा, पश्चिम दिशा में दाईं ओर ऊपर और बाईं ओर जाने का बोले तो नीचे। तो फिर वो दाएं मुड़कर 5 किलोमीटर जाता है। ये दाएं मुड़ा यानी ऊपर की ओर कितना चला? 5 किलोमीटर। इन चीज़ों को अच्छे से ध्यान दीजिएगा। 5 किलोमीटर चलता है, उसके बाद वह पूर्व दिशा में मुड़ जाता है। अब उसका मुंह उत्तर में है, उत्तर से पूर्व में मुड़ने के लिए इधर जाना पड़ेगा। देख लीजिए पूर्व दिशा उधर, तो ये पूर्व दिशा में 5 किलोमीटर चलता है, ये फिर 5 किलोमीटर चला।
वापस प्रश्न को अच्छे से सुनिएगा। राजू नाम का व्यक्ति है, उत्तर दिशा में 25 किलोमीटर चलता है, फिर वो कहाँ मुड़ जाता है? अपने बाएं। कितना चलता है? 5 किलोमीटर। उसके बाद वो दाएं मुड़ता है, कितना चलता है? 5, और अंत में 5 किलोमीटर पूर्व दिशा में चल रहा है। तो आपको वापस क्या बोला है? वापस प्रारंभिक बिंदु तक की यात्रा। अभी वो यहां है, ये इसका अंतिम बिंदु है और ये कौन सा है? प्रारंभिक बिंदु। आपको बोला जा रहा है इस अंतिम बिंदु से, अंतिम बिंदु से कहां पहुंचना है? प्रारंभिक बिंदु तक। यानी ये पूरी यात्रा वापस तय करने के लिए कितना, कितना किलोमीटर उसको चलना पड़ेगा? ये चीज है इंपॉर्टेंट कि 5 तो ये है ही है, 5 किलोमीटर तो ये है ही है और 25 ये चलना पड़ेगा। तो 5 प्लस 25 यानी टोटल कितना किलोमीटर चलना पड़ेगा राजू को वापस अंतिम बिंदु से प्रारंभिक बिंदु तक पहुंचने में? 30 किलोमीटर। तो अपना ऑप्शन कौन सा सही हो गया? सी। बड़ा क्वेश्चन है, दिमाग से ये चीजें निकाल दे कि बड़ा क्वेश्चन कैसे होगा। आपको अगर इससे पहले जो प्रश्न करवाएं उसमें आपको प्रारंभिक स्थान से दिशा पूछी, अंतिम स्थान से दिशा पूछी, आप आराम से कर सकते हो। इसमें केवल ये पूछा है कि अंतिम से प्रारंभिक बिंदु तक पहुंचना है तो कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, तो आराम से आप इस प्रकार के प्रश्न हल कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। तो अब नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं और इस क्वेश्चन के अंदर आपको सबसे बड़ी चीज ध्यान देनी है कि इसमें शुरुआती दिशा दी नहीं, यानी कौन सी दिशा में चलना प्रारंभ करना है वो चीज इसमें दी नहीं है। और मैं आपको कह दूं कि अगर आपको इस प्रकार के प्रश्न मिले तो आपको क्या करना है, आपको कोई एक दिशा में चलना प्रारंभ कर देना है। कोई भी एक दिशा में आपको क्या कर देना है, चलना प्रारंभ। चार दिशाएं हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। आपको जो लगे, जैसा लगे उस दिशा में चलना प्रारंभ कर दीजिए। सोनेल अपने घर से निकलकर कुछ दूरी तय करती है। सोनल अपने घर से निकलकर कुछ दूरी तय करती है। ये लो, मैंने माना कि ये पूर्व दिशा में जा रही है, ये प्रारंभिक बिंदु। अपन यहां से इसका कोई भी फिक्स बिंदु नहीं है, कौन सी दिशा में जाना है। वो चलना शुरू हुई है, उसे एक फिक्स बिंदु कर लिया और मैंने माना कि वो पूर्व में चलना शुरू करती है। निकलकर कुछ दूरी तय करती है, फिर बाईं और मुड़कर चलती है। अब इसका बायां कौन सा हुआ? जैसे अगर आप सपोज करो, आप कहो कि सर इसे पश्चिम दिशा में चलाइए, ये लो पश्चिम दिशा में चला दिया, ये प्रारंभिक स्थान हो गया। क्लियर है ना?
समझिएगा, ये प्रारंभिक स्थान कौन सी दिशा में चला लिया? पश्चिम दिशा में। बाईं ओर मुड़ती है। अब वो बाईं ओर किधर मुड़ेगी? नीचे की ओर। बाईं ओर मुड़ के फिर चलती है, ये बाईं ओर मुड़ी और फिर वो चलती है, पुनः बाईं ओर मुड़ जाएगी। अब यहां पहुंची, यहां चलते चलते वो किधर मुड़ रही है? पुनः बाईं ओर, यानी उधर चलेगी। बाईं ओर मुड़ी, ये लो, फिर चली थोड़ी देर, बाईं ओर मुड़ के कुछ दूरी तय करती है, ये कुछ दूरी तय की, अंत में दाईं ओर मुड़ जाती है। दाईं ओर मतलब नीचे की ओर मुड़ेगी, दाईं ओर मुड़कर अपने ऑफिस में प्रवेश करती है। यहां पर उसका ऑफिस है, अच्छे से समझिएगा, यहां पर है इसका ऑफिस और ऑफिस में वो प्रवेश करती है। प्रवेश करते समय ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट, ऑफिस के बारे में आपको इस प्रश्न में क्या बोला गया है, यदि ऑफिस के दरवाजे का मुंह उत्तर दिशा में, ऑफिस का दरवाजे, ये ऑफिस का दरवाजा ऊपर की ओर खुलता है और ऑफिस के दरवाजे का मुंह कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में। इसके ऑपोजिट ये दक्षिण, ये पूर्व और ये पश्चिम। अब बात क्लियर हो गई सारी। देखो ये प्रश्न, इसमें आपको प्रारंभिक दिशा नहीं दी है, कहां से चलना प्रारंभ करना नहीं बोला है। मैंने इसको प्रारंभ कहां से करवाया? पश्चिम दिशा में चलना प्रारंभ करवाया। पश्चिम दिशा में चलते चलते किधर? बाईं ओर मुड़ी, बाईं ओर मुड़ के चली, फिर वो पुनः बाईं ओर मुड़ी, ये बाईं ओर मुड़ गई, बाईं ओर थोड़ी देर चल के फिर किधर मुड़ी? दाईं ओर मुड़ी, ये दाईं ओर, और कहां पे? ऑफिस में प्रवेश कर रही है। ऑफिस में प्रवेश कर रही है तो ऑफिस के दरवाजे का मुंह कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में, यानी ऊपर की ओर है। तो इसने प्रारंभ में सोनल ने किस दिशा में चलना प्रारंभ किया? अब ध्यान दीजिए, अपन ने इस दिशा में इसे चलना स्टार्ट करवाया। ये वास्तविकता में ये दिशा यहां से पता चल रही है, कौन सी है इधर वाली दिशा? पश्चिम दिशा। कौन सी है इधर वाली दिशा? कौन सी है इधर वाली दिशा? है पश्चिम। कहां से पता चला? ऑफिस का जो दरवाजा है उसका मुंह उत्तर दिशा में है, तो इसके ऑपोजिट दक्षिण, वो पूर्व और ये पश्चिम हो गई। तो ये पश्चिम इधर वाली दिशा, और जब प्रारंभिक शुरुआत में चलना प्रारंभ हुई तो वो पश्चिम में ही तो चल रही है, तो आपके लिए उत्तर कौन सा होगा? जब उसने शुरुआत की चलने की तो कौन सी दिशा थी? पश्चिम। अब ये प्रश्न यहां से भी हो सकता है, प्रारंभिक अपन इसको उत्तर दिशा में चला, सॉरी पूर्व दिशा में ये प्रारंभ किया, प्रारंभिक स्थान, प्रारंभिक स्थान से कौन सी दिशा में जा रही है? पूर्व दिशा में। क्लियर है ना? माना ये, क्योंकि ये चीज अपने पास है नहीं, तो कुछ दूरी तय करने के बाद बाईं ओर मुड़ी, ऐसे चलते चलते बाईं ओर यानी ऊपर की ओर मुड़ेगी, ये बाईं ओर मुड़ गई। बाईं ओर मुड़ने के बाद फिर चलती है, पुनः बाईं ओर मुड़ती है, ये दिशा बायां उधर होगा, ये लो बाईं ओर घूम गई, अभी यहां पे आ गई।
फिर क्या करती है, मुड़कर दूरी, कुछ दूरी चलने के बाद अंत में दाईं ओर मुड़ जाती है। तो दाईं ओर यानी ऊपर की ओर मुड़ेगी, ये लीजिए ऊपर की ओर घूम गई, दाईं ओर मुड़ जाती है और अपने ऑफिस में प्रवेश करती है। ये इसका ऑफिस, अगर मैं प्रारंभ में माना कि ये पूर्व में चलना प्रारंभ करे तो इस प्रकार का डायग्राम बनेगा। तो इस कंडीशन में यहां पे बोला गया ऑफिस का जो दरवाजा है उसका मुंह उत्तर दिशा में, ये वाली, ये उत्तर दिशा है, ऑफिस का मुंह इधर है ना, तो नीचे वाली उत्तर, तो इसके ऑपोजिट कौन सी हो गई, दक्षिण। ये उत्तर दिशा है तो ये कौन सी दिशा हो गई, दक्षिण। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज के ये उत्तर है, ये दक्षिण है, तो ये कौन सी हुई, पूर्व, और ये कौन सी दिशा हुई भाई, पश्चिम हो गई। अब उसने चलना कौन सी दिशा में प्रारंभ किया, इस वाली दिशा में, और इस डायग्राम के अकॉर्डिंग दिशाएं चेंज हो चुकी है क्योंकि उत्तर नीचे आई है तो दक्षिण इसके ऑपोजिट, पूर्व इधर और पश्चिम इधर। जब ये उत्तर दिशा ऊपर होती है तो दक्षिण इधर होती है, पूर्व उधर होता है और पश्चिम इधर होता है। तो अभी इसने चलना कौन सी दिशा में प्रारंभ किया, वास्तविकता में इसके अकॉर्डिंग देखें तो पूर्व है, लेकिन अंतिम ऑफिस का मुंह उत्तर दिशा में खुलता है, इसलिए इसकी दिशा कौन सी हो गई, ये वाली काम आएगी। और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये दिशा कौन सी है भाई, पश्चिम दिशा। कौन सी है, पश्चिम दिशा। यही तो अपना आंसर है। क्लियर है ना? अगर इस प्रकार का प्रश्न आपको एग्जाम में मिल जावे तो आपको करना क्या है, इस प्रकार के प्रश्नों का हल करने के लिए आपको किसी एक दिशा में मानकर चलना प्रारंभ करना पड़ेगा, तभी आप अपने उत्तर की ओर बढ़ पाओगे। क्लियर है ना? तो अब अपन नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो देखें, एक और शानदार प्रश्न आप लोगों के सामने है और इस प्रश्न को और अपन शानदार तरीके से हल करने वाले हैं। प्रश्न पहले अच्छे से देख लेते हैं। राहुल अपने घर से पश्चिम से चलना प्रारंभ करता है, पश्चिम में, सॉरी, पश्चिम में चलना प्रारंभ करता है। घर से पश्चिम दिशा में राहुल चलना प्रारंभ करता है। अपनी कॉपी पेन उठा लीजिए और डायग्राम खुद बनाने की कोशिश करें, क्योंकि जब तक खुद काम नहीं करेंगे तब तक रिजल्ट हमेशा जीरो ही रहता है। हमेशा पहले खुद को आगे लेके आए कि मैं इसके काबिल हूं या नहीं, फिर दूसरों तक इस चीज़ को। लेकिन आपको ये वीडियो तो दूसरों तक शेयर करना ही है, और नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये आपके लिए भी फ़ायदेमंद है और जो तैयारी कर रहा है कंपटीशन की उसके लिए भी फ़ायदेमंद चीज़ है। तो यहाँ पर ये पश्चिम दिशा में चल रहा है, 30 मीटर की दूरी तय करता है और दाईं ओर मुड़ जाता है। पश्चिम दिशा में यानी इधर चलेगा, दाईं ओर यानी ऊपर की ओर मुड़ेगा। तो देखिएगा, ये है इसका राहुल अपने घर से, ये माना इसका घर है, यहाँ से ये चलना प्रारंभ करता है और टोटल कितना? 30 मीटर चलता है। कितना चलता है? 30 मीटर चलता है। और चलने के बाद अगर हाथ को ऐसे रखोगे तो ये दायां, सॉरी ये बायां और ये दायां, दाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर की दूरी तय करता है। ये दाईं ओर ऊपर की ओर मुड़ेगा और कितने मीटर की दूरी तय की? 20 मीटर की। क्लियर है ना? आगे बोला गया है कि वह बाईं ओर मुड़ता है। अब ये इस दिशा में है, उत्तर में, उत्तर का बायां इस तरफ होगा और ये दायां है, लेकिन वो बाईं ओर मुड़ता है और 10 मीटर चलता है। ये कितना? 10 मीटर चल रहा है। किधर मुड़ा है? बाईं ओर। मुंह उसका किधर था? उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा के बाईं ओर मुड़ा है और 10 मीटर की दूरी तय करता है, पुनः बाईं ओर मुड़ जाता है। 10 मीटर की दूरी तय करने के बाद पुनः किधर मुड़ रहा है? बाईं ओर। अब ध्यान दीजिएगा, ये दिशा कौन सी है? पश्चिम, और पश्चिम का बायां नीचे की ओर होता है। बाईं ओर मुड़कर 40 मीटर चलता है। ये कितने मीटर चलेगा? 40 मीटर पूरा। क्लियर है ना? वापस मैं रिपीट कर देता हूं। मोहन सॉरी राहुल है जो अपने घर से चलना प्रारंभ करता है, घर से रवाना होके वो 30 मीटर चलता है पश्चिम दिशा में। उसके बाद पश्चिम दिशा में चलते चलते वो दाईं ओर घूम जाता है, दाईं ओर मुड़ के 20 मीटर चलता है। ये दाईं ओर ऊपर की ओर चल के कितना चल रहा है? 20 मीटर चल रहा है। 20 मीटर चलने के बाद ये उत्तर दिशा में चलते चलते बाईं ओर मुड़ जाता है और बाईं ओर मुड़ के कितना चलता है? 10 मीटर चलता है। 10 मीटर चल रहा है। अब उसका मुंह कौन सी दिशा में आ गया? पश्चिम में। पश्चिम दिशा में ये बायां, सॉरी ये दायां और ये है बायां, तो बाएं घूम के वो कितना चलता है? 40 मीटर, यानी पुनः बाईं ओर मुड़ता है और 40 मीटर चलता है। 40 मीटर चला तो वो अब अंतिम बिंदु ये हो गया। अब वो पुनः बाईं ओर मुड़ता है और 5 मीटर चलता है। अब वह सवाल देखिएगा, अब वह पुनः बाईं ओर मुड़ता है। पुनः बाईं ओर मुड़ने के लिए ये दिशा कौन सी है? ये दिशा है आपके दक्षिण, और दक्षिण दिशा का बायां कौन सा है? इधर है, लेकिन ये दाईं ओर मुड़ के कितना चल रहा है? 5 मीटर। कितना चल रहा है? 5 मीटर। अंत में अपने बाईं ओर मुड़ता है और वो किस दिशा में जा रहा है? 5 मीटर चला, लेकिन पांच मीटर किधर, बाईं ओर मुड़कर पांच मीटर चला, तो अंत में वो किस दिशा में जा रहा है, बस आपको यही बताना है। लेकिन एक और चीज अच्छे से समझिएगा, प्रश्न को देखो। राहुल अपने घर से पश्चिम दिशा में चलना प्रारंभ करता है, तीस मीटर की दूरी तय करके दाईं ओर मुड़ता है, फिर बीस मीटर की दूरी तय करके वो बाईं ओर मुड़ जाता है, फिर दस मीटर की दूरी तय करता है, पुनः बाईं ओर मुड़कर चालीस मीटर चलता है, फिर अब वो पुनः बाईं ओर घूमता है। ये बाईं ओर घूम गया, बाईं ओर घूम के कितना, पांच मीटर चलता है। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यहां लिखी हुई है, अंत में अपने बाईं ओर फिर मुड़ जाता है। ये चीज ही तो आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, क्योंकि ये गलत करवाने का चांस यहाँ से बनता है। ये चीज कोई ध्यान देते ही नहीं, इसे अपन पांच मीटर से जोड़ के पढ़ लेते हैं। अंत में वो बाईं ओर मुड़ता है, ये है इसकी कौन सी पूर्व दिशा, बाईं ओर यानी ऊपर की ओर मुड़ेगा। ये अंतिम स्थिति में ये इधर मुंह करके क्या है, चल रहा है। तो अब वो किस दिशा में जा रहा है, तो अब वो दिशा कौन सी है, ये ये वाली दिशा है आपके उत्तर दिशा, यानी वो कौन सी दिशा में चल रहा है, उत्तर दिशा में चल रहा है। ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट, पांच मीटर के बाद वो अंत में अपने बाईं ओर मुड़ा, यानी उत्तर दिशा में जा रहा है। केवल आपको दिशा बतानी है, ये काउंटिंग नहीं करनी है कितना दूर है कितना चला है। लेकिन ये प्रश्न इंपॉर्टेंट क्यों है वो चीज मैंने आपको बता दी। ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट इस प्रश्न की, क्लियर है ना। ऐसे प्रश्न अगर एग्जाम में आ जाएं तो वो हर डाउट आपका क्लियर होना चाहिए, और जहां तक मुझे विश्वास है आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। और आप अभी भी अगर नहीं हुआ है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि सर ये समस्याएं हैं, तो उन हर समस्याओं का आपके समाधान इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से किया जाएगा। और अच्छे से पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, इन प्रश्नों को अपनी नोटबुक में नोट डाउन करके अच्छे से नोट्स बनाएं, आपके लिए ही फायदा है। और इसी प्रकार अपनी पढ़ाई जारी रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही शानदार प्रश्नों के साथ, और उस वीडियो में मैं कौन से रिलेटेड प्रश्नों की बात करूंगा, पाइथागोरस प्रमेय से रिलेटेड प्रश्नों की बात करूंगा, फिर और भी परछाई से रिलेटेड प्रश्न हैं उनकी भी बातचीत करेंगे अपन। लेकिन तब तक आप इस वीडियो के माध्यम से आपको जो जो प्रश्न मिले हैं उन्हें अच्छे से नोट डाउन करके अपनी पढ़ाई अच्छे से जारी रखें। धन्यवाद।